हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल IndiaOldDays में। देखिए फ्रेंड्स, ये वीडियो देखने से पहले मैं आपको बता देती हूँ कि हमने इससे पहले वाले वीडियोज़ में बौद्ध धर्म के बारे में पढ़ लिया है और महावीर स्वामी के जीवन के बारे में भी हमने पढ़ लिया है। इस वीडियो में हम जैन धर्म से संबंधित 23वें तीर्थंकर पार्श्वनाथ के बारे में पढ़ेंगे। देखिए फ्रेंड्स, जैन धर्म के 23वें तीर्थंकर पार्श्वनाथ का जन्म वाराणसी में हुआ। इनके पिता का नाम अश्वसेन था और अश्वसेन ही वाराणसी के राजा थे तथा ये इक्ष्वाकु वंशीय राजा थे। इनकी माता का नाम वामादेवी था। पार्श्वनाथ के शरीर पर सर्प चिन्ह था। दो जैन तीर्थंकरों, देखिए यहाँ पर मैं आपको ये डिटेल इसलिए बताने जा रही हूँ क्योंकि ये वेरी वेरी इम्पोर्टेंट डिटेल है। एग्जाम के ज़रिए से कई बार परीक्षा में पूछ लेते हैं कि कौन से दो जैन तीर्थंकर हैं जिनका उल्लेख ऋग्वेद में हुआ है, वो है आपके ऋषभदेव और अरिष्टनेमी। और अरिष्टनेमी को भगवान श्री कृष्ण का निकट का संबंधी भी माना जाता है। ठीक है, जैन पुराणों के अनुसार तीर्थंकर बनने के लिए पार्श्वनाथ को नौ जन्मों का वरण करना पड़ा था। पूर्व जन्म के संचित पुण्यों तथा 10वें जन्म के तप के फलस्वरूप वे 23वें तीर्थंकर बने। अब देखिए, जैन धर्म में दो संप्रदाय बने थे, दिगंबर और श्वेतांबर। तो दिगंबर संप्रदाय के अनुयायियों का कहना है कि पार्श्वनाथ बाल ब्रह्मचारी थे, जबकि श्वेतांबर संप्रदाय में भी दो वर्ग थे। वो एक कहते थे कि पार्श्वनाथ हैं वो ब्रह्मचारी थे, जबकि दूसरा वर्ग है वह कहता है कि नहीं, उन्होंने विवाह किया था, वो ब्रह्मचारी नहीं थे। पार्श्वनाथ का बचपन राजसी ठाट बाट में गुजरा। 16 वर्ष की आयु में वे एक दिन वन भ्रमण कर रहे थे, तभी उनकी दृष्टि एक तपस्वी पर पड़ी जो कुल्हाड़ी से एक वृक्ष पर प्रहार कर रहा था। ऐसा दृश्य देखकर पार्श्वनाथ अचानक चीख उठे तथा बोले, ठहरो, उन निरीह जीवों को मत मारो। उस तपस्वी का नाम क्या था? महिपाल था। महिपाल अपनी पत्नी की मृत्यु के दुख में साधु बन गया था। उसने क्रोध से पार्श्वनाथ की ओर देखा तथा कहा, किसे मार रहा हूँ मैं? देखते नहीं, मैं तो तप के लिए लकड़ियाँ काट रहा हूँ। तभी पार्श्वनाथ ने व्यथित स्वर में कहा, लेकिन उस वृक्ष पर नाग नागिन का जोड़ा है। महिपाल ने तिरस्कार पूर्वक कहा, तू क्या त्रिकादर्शी है लड़के?
और फिर से वृक्ष पर वार करने लगा। तभी वृक्ष के चीरे हुए तने से छटपटाता हुआ रक्त से सना हुआ नाग नागिन का जोड़ा बाहर निकला। एक बार तो क्रोधित महिपाल उन्हें देखकर डर गया, लेकिन फिर वह धूर्तता पूर्वक हंसने लगा। तभी पार्श्वनाथ ने नाग नागिन को एक मंत्र सुनाया, जिससे उनकी मृत्यु पीड़ा शांत हो गई तथा अगले जन्म में नाग जाति के इंद्र इंद्राणी धरणेंद्र व पद्मावती बने और मरने के बाद महिपाल संबर नामक दुष्ट देव के रूप में जन्मा। पार्श्वनाथ को इस घटना से संसार के जीवन मृत्यु से विरक्ति हो गई। उन्होंने ऐसा कुछ करने की ठानी जिससे जीवन मृत्यु के बंधन से हमेशा के लिए मुक्ति मिल सके। जब वे तीस वर्ष के हुए तो उनके जन्म दिवस पर कई राजाओं ने उपहार भेजे। इसी प्रकार अयोध्या का दूत उपहार देने लगा तो पार्श्वनाथ ने उससे अयोध्या के वैभव के बारे में पूछा। तो उस दूत ने कहा, जिस नगरी में ऋषभदेव, अजितनाथ, अभिनंदननाथ, सुमितनाथ, अनंत अनंतनाथ जैसे पांच तीर्थंकरों ने जन्म लिया हो, उसकी महिमा का क्या कहना, वहां तो पग पग पुण्य बिखरा पड़ा है। इतना सुनते ही पार्श्वनाथ को अपने पूर्व नौ जन्मों का स्मरण हो आया तथा वे सोचने लगे, इतने जन्म उन्होंने ऐसे ही गंवा दिए, अब उन्हें आत्म कल्याण का उपयोग उपाय करना चाहिए। एवं उन्होंने उसी दिन से मुनि दीक्षा ले ली और कई वनों में तपस्या करने लगे। पार्श्वनाथ ने जैन धर्म में चार महाव्रत कौन कौन से? सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह और अहिंसा जोड़े। चैत्र कृष्ण के दिन उन्हें कैवल्य ज्ञान प्राप्त हुआ और तीर्थंकर बन गए। वे सौ वर्ष तक जीवित रहे। उन्होंने जैन धर्म का प्रचार प्रसार किया तथा श्रावण शुक्ल सप्तमी के दिन उन्हें सम्मेद पर्वत पर निर्वाण प्राप्त हुआ। अब देखिए सम्मेद पर्वत कहाँ है? झारखंड में है। पुंड्र, ताम्रलिप्त आदि अनेक देशों में पार्श्वनाथ ने भ्रमण किया था। ताम्रलिप्त में उनके शिष्य हुए हैं। पार्श्वनाथ ने चतुर्विध संघ की स्थापना की। खजुराहो में पार्श्वनाथ तथा आदिनाथ के मंदिर हैं। खजुराहो कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। और देखिए कई बार क्वेश्चन आता है कि भाई खजुराहो क्यों प्रसिद्ध है, तो यहाँ बहुत बड़ी संख्या में प्राचीन हिंदू और जैन मंदिर मिले हैं। मंदिरों का शहर खजुराहो पूरे विश्व में मुड़े हुए पत्थरों से निर्मित मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। पार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह क्या था? सर्पफण। और पार्श्वनाथ की प्रथम अनुयायी कौन थी? उनकी माता वामादेवी।
धन्यवाद दोस्तों, आज हमने इस वीडियो में 23वें तीर्थंकर पार्श्वनाथ के बारे में पढ़ा और इसी प्रकार से जैन धर्म से संबंधित अन्य जानकारी प्राप्त करने के लिए YouTube channel IndiaOldDays पर बने रहें। Facebook Facebook पर हमें लाइक और शेयर करें, Twitter पे हमें फॉलो करें, WhatsApp पे ब्रॉडकास्ट चैनल से जुड़ें और नई जानकारी प्राप्त करें।